तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको फुल एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि Delhi Ka Labour Card Online कैसे अप्लाई करते हैं और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों Labour Card को बनवाने के लिए हमें थ्री स्टेप्स को फॉलो करना होता है। सबसे पहले यूजर आईडी बनाना, दूसरा पूरा फॉर्म कंप्लीट करना, तीसरा जो है Live Photo कैप्चर करना। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको फुल एक्सप्लेन करके स्टेप बाय स्टेप एक एक स्टेप फुल एक्सप्लेन करके बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें ताकि आप अच्छी तरीके से पूरा प्रोसेस कंप्लीट समझ सके। दोस्तों Delhi Ka Labour Card उन सभी लोगों के लिए है जो लोग जो है कंस्ट्रक्शन वर्क से जुड़े हुए काम करते हैं। तो दोस्तों Labour Card बनाने के लिए कुछ स्टेप्स को हमें फॉलो करना होता है। सबसे पहला जो स्टेप होता है, दिल्ली गवर्नमेंट की E District की ऑफिशियल वेबसाइट पर हमें एक यूज़र आईडी एंड पासवर्ड उन्हीं के नाम से बनाना पड़ता है जिनके नाम से हमें Labour Card अप्लाई करना है। तो सबसे पहले जो है हम यूज़र आईडी एंड पासवर्ड बनाएंगे, ये होता है हमारा पहला स्टेप। और इस स्टेप को कंप्लीट करने के लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना दी है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ वीडियो के एंड में भी मिल जाएगा और वीडियो के आई बटन में भी देखने को मिल जाएगा। ये वाली वीडियो है दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट मैंने दे दिया है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि कैसे यूजर आईडी एंड पासवर्ड बनेगा। तो ये होता है सबसे पहला स्टेप। उसके बाद दोस्तों सेकंड स्टेप होता है, हमें पूरा एक फॉर्म कंप्लीट करना होता है ऑनलाइन। और ऑनलाइन किस तरीके से फॉर्म फिल करना है, चलिए दोस्तों मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाता हूँ।
तो दोस्तों आपको E District की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, E district dot Delhi govt dot N I C dot in. तो दोस्तों यहाँ पर कुछ पेज इस तरीके का खुल जाएगा, यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड यूजर लॉगिन पे कर लेना है। तो दोस्तों मैंने फर्स्ट स्टेप बताया था यूजर आईडी पासवर्ड बनाने के लिए। तो बनाने का दोस्तों आपको यहाँ पर आ जाना है और यूजर आईडी जो आपने बनाया होगा आपके फ़ोन में मैसेज आ गया होगा और पासवर्ड जो आपने बनाया होगा वो आपको याद होगा। तो यूज़र आईडी और पासवर्ड की हेल्प से यहाँ पे हमें लॉगिन कर लेना है दोस्तों। पहले वाले बॉक्स में यूज़र आईडी फिल करना है, दूसरे वाले में पासवर्ड, और ये जो कैप्चा कोड देख रहे हैं बिल्कुल सेम टू सेम इस बॉक्स के अंदर फिल करके लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों लॉगिन करते ही इस तरीके का पेज खुल जाएगा। यहाँ पर जो है आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर आपके सामने सबसे पहला ऑप्शन आएगा अप्लाई ऑनलाइन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर जो है दोस्तों दो ऑप्शन शो होंगे, अप्लाई फॉर सर्विसेज और pending for services. Apply for services नए फॉर्म के लिए होता है दोस्तों, जब हम नया फॉर्म भरेंगे तो apply for services. Pending for service submission इसलिए होता है दोस्तों, अगर हम बीच में भरते भरते अटक जाते हैं या लॉग आउट हो जाते हैं या फॉर्म बंद हो जाता है बीच में किसी भी कारण, तो हम पेंडिंग फॉर सबमिशन पे जाके दोबारा से स्टार्ट कर सकते हैं। अभी हम अप्लाई फॉर सर्विसेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें इस डिपार्टमेंट में आ जाना है, building and other construction worker and welfare board. आप देख सकते हैं दोस्तों, building and other construction worker and welfare board. तो इस वाले कॉलम के अंदर हमें आ जाना है। यहाँ पर जो है हमें Labour Card नया फॉर्म भरने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन दिख जाएगा, application for registration as construction worker 266 renewal of existing manual registration. तो दोस्तों आपको ये वाला ऑप्शन चॉइस कर लेना है। और दोस्तों अगर आप रिन्यू करना चाहते हो तो ऊपर वाला ऑप्शन चॉइस करेंगे। अब यहाँ पर इसके लिए जो है थर्टी डेज का टाइम लगता है दोस्तों, आप देख सकते हैं तीस दिन का समय है सरकारी, तो थोड़ा सा समय भी लग सकता है। उसके बाद आपको सिंपली करना क्या है, अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, एक फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके जो यूज़र आईडी जो बनाई थी आपने E District पर, उसके अकॉर्डिंग पूरी डिटेल ओपन हो जाएगी। तो सिंपली आप इसमें कुछ एडिट नहीं कर सकते। ये जो एड्रेस वगैरह जो आता है ये सब आपका यूज़र आईडी एंड जब आपने यूज़र आईडी बनाया था तो उसी में फिल हो जाता है, तो उसी से ये आ जाता है ये सारी डिटेल। तो आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन का सवाल का जो आपको जवाब देना है वो है are you are registered construction worker. तो आपको यहाँ पर कर देना है नो, क्योंकि आप फ्रेश अप्लाई कर रहे हैं, नया अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको इस पे कर देना है नो। नो पे करने का दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है आपको। कंटिन्यू करते ही दोस्तों कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। फिर से आपकी प्रोफाइल से सारी डिटेल शो हो जाएगी। आपको सिंपली करना क्या है, नीचे की तरफ हल्का सा आ जाना है। तो इसमें जो पहला कॉलम होगा जो आपको फिल करना होगा वो ये वाला है दोस्तों, पर्सनल डिटेल। पर्सनल डिटेल में पहला सवाल है आपकी जाति के बारे में पूछा जा रहा है, whether belong to S C S T O B C V. तो जो भी आपकी कैटेगरी होगी वो यहाँ से सब सेलेक्ट कर लेंगे। जनरल है तो general, OBC, physically challenge है, दिव्यांग वगैरह है तो फिजिकली चैलेंज सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद मैरिटल स्टेटस, वैवाहिक स्थिति, शादीशुदा है या नहीं है, तो उसका जो जवाब इस बॉक्स से देना है दूसरे वाले सवाल में। यहाँ पर जो है काफ़ी सारे ऑप्शन है, अनमैरिड यानी कि शादी नहीं हुई है, मैरिड यानी कि शादी हो चुकी है, डाइवोर्स यानी कि तलाक हो चुका है, विडो यानी कि विधवा है। तो जिनका भी आप फॉर्म भर रहे हैं उनकी मैरिटल स्टेटस क्या है उसके अकॉर्डिंग आप जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसे ये सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों। थर्ड वाला स्टेप में आपको डेट ऑफ रिटायरमेंट शो होगा। ये जो है दोस्तों आपकी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग होता है, क्योंकि 60 साल बाद जो है Labour Card जिनका भी बना है वो रिटायर हो जाते हैं। 60 साल के बाद Labour Card की वैलिडिटी हो जाती है खत्म। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक शो होता है। उसका detail of old employment card, पुराने रोजगार कार्ड का विवरण यहाँ पर आपको कर देना है नो। यहाँ पर ऑलरेडी नो है तो कोई बात नहीं, अगर यस हो रखा तो आप नो कर देंगे। उसके बाद दोस्तों ये वाला फॉर्म आगे का कॉलम कंप्लीट करना है। यहाँ पर हमें जो काम से रिलेटेड डिटेल फिल करनी है। तो सबसे पहला जो है, पहला क्वेश्चन है नेचर ऑफ वर्क, आवेदक की कार्य श्रेणी यानी कि कंस्ट्रक्शन वर्कर वर्क में जो है कौन सा काम करते हैं जिनका हम Labour Card अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर पूरी की पूरी लिस्ट ओपन हो जाती है दोस्तों। जितने भी कंस्ट्रक्शन वर्कर से जुड़े काम है, जैसे कि पढ़ाई, बारवाइंडर, बेलदार, चौकीदार, कंक्रीट मिक्सर, इलेक्ट्रीशियन, बिजली मिस्त्री, फिटर, तो आप पूरी की पूरी लिस्ट पढ़ सकते हैं। अगर इनमें से कोई काम वो करते होंगे तो तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी काम करते हैं वो लिस्ट में से आप सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सेकंड दूसरा सवाल है locality of work place where construction worker was lastly employed, यानी कि लास्ट टाइम कहाँ काम किया है उन्होंने। तो जहाँ भी काम किया होगा पूरी दिल्ली के अंदर आप यहाँ से लोकेलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। एरिया का नाम जो है आपको लिस्ट में शो हो जाएगा, जहाँ भी किया होगा आप इस लिस्ट में से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों तीसरा जो है सवाल है, यहाँ पर हमें जो है एड्रेस फिल करना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है जहाँ भी काम किया होगा उस कंस्ट्रक्शन वर्कर ने, तो जैसे कि आपने ऊपर लोकेलिटी सेलेक्ट किया है तो अब यहाँ पर फुल एड्रेस फिल करना होगा उस जगह का जहाँ भी उन्होंने काम किया है। उसके बाद दोस्तों चौथा है name of the employer contractor, यानी कि ठेकेदार का यहाँ पर नाम डालना है या फिर जहाँ भी उन्होंने काम किया उनका नाम फिल करना है चौथे बॉक्स के अंदर। तो यहाँ पर हम नाम फिल कर देंगे। दोस्तों पांचवा सवाल है total number of days work as construction worker, यानी कि कंस्ट्रक्शन वर्कर के तौर पर कितने दिनों तक ठेकेदार के पास काम किया है। तो कम से कम जो है दोस्तों 90 दिनों तक काम किया हुआ होना चाहिए, यानी कि 3 महीने 12 महीने के अंदर। तो आप जो है यहाँ पर 90 दिनों से ज़्यादा ही का दिन डालेंगे, अगर कम डालेंगे तो आपको दो दो ठेकेदारों का नाम डिटेल भरना होगा। इसलिए आप यहाँ पर जितने भी दिन 3 महीने से ऊपर काम किया हुआ होना चाहिए आपका, और 3 महीने से ऊपर का ही दिन यहाँ पर आप फिल करेंगे। छठा सवाल है दोस्तों एड्रेस ऑफ द एम्प्लॉयर, यानी कि ठेकेदार का एड्रेस। ये जो है कंपलसरी बॉक्स नहीं है दोस्तों, अगर आप चाहते हैं तो इसे भर सकते हैं, नहीं तो इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है ईमेल आईडी आपको फिल कर देनी है, ईमेल आईडी आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्टर, यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर फिल कर देना है, एक्टिवेटेड मोबाइल नंबर आठवें में। और नौवें नंबर पे जो है दोस्तों आपको जो भी काम कर, नौवें नंबर पे दोस्तों काम का जो है वर्क प्लेस, जिस जगह काम करते थे वो किस तरीके की जगह थी वो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर कमर्शियल बिल्डिंग है, रेसिडेंशियल बिल्डिंग है, मेंटेनेंस वर्क है, तो जो भी काम होगा आप यहाँ पर देख के सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगला बॉक्स आ गया है अकाउंट डिटेल के बारे में। यहाँ पर हमें अकाउंट की डिटेल फिल करनी है जिनके नाम से हम Labour Card अप्लाई कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो है दोस्तों अकाउंट नंबर फिल करना होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर M I C R code या फिर नीचे I F S C code, दोनों में से कोई एक चीज़ फिल कर देंगे। जैसे ही हम M I C R code या I F C code fill करेंगे तो बैंक की डिटेल ऑटोमेटिक आ जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डिटेल ऑफ रजिस्टर्ड यूनियन, अगर किसी यूनियन से रजिस्टर्ड है तो आप यहाँ पर डिटेल फिल कर सकते हैं और येस लिख सकते हैं। और अगर रजिस्टर्ड नहीं है, किसी ठेकेदार के पास काम कर रहे हैं जो रजिस्टर्ड नहीं है, तो आप यहाँ पर नो कर देंगे। तो हम यहाँ से नो कर दे रहे हैं।
उसके बाद दोस्तों अगला बॉक्स है, यहाँ पे भी आपको नो कर देना है। क्या आवेदक अन्य राज्य क्षेत्र भवन निर्माण बोर्ड का सदस्य है, तो आपको यहाँ पर नो कर देना है। अगर होगा तो यस कर देना है, नहीं तो नो कर देना है।
तो दोस्तों यहाँ तक हमने पर्सनल डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पर हमें फैमिली मेंबर को ऐड करने का ऑप्शन आ रहा है। तो आप जितने भी फैमिली मेंबर को ऐड करना चाहते हैं उन सभी की आधार कार्ड के अकॉर्डिंग जो है डिटेल फिल करनी है और एक पासपोर्ट साइज फोटो साथ के साथ 50 के बी या उससे कम का अपलोड करना है। तो चलिए हम सबसे पहले फैमिली मेंबर जोड़ लेते हैं।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अब आगे स्टेप फैमिली मेंबर को ऐड करने का। तो फैमिली मेंबर को ऐड करने के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है उनके आधार कार्ड के ही अकॉर्डिंग फिल करना होता है डिटेल्स। जिस भी फैमिली मेंबर को ऐड करना है उनके डिटेल यहाँ पर फिल करनी होती है। सबसे पहला जो है वो है आधार नंबर, दूसरा जो है नाम, तीसरा जो है रिलेशन, यानी कि जिस भी मेंबर को आप जोड़ रहे हैं वो जिनका Labour Card बना रहे हैं वो उनके क्या लगते हैं। तो अगर किस उनके लड़के का नाम ऐड करेंगे तो आप सन करेंगे, उनके पिताजी को ऐड करेंगे तो फादर ऐड कर देंगे, फादर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको दोस्तों उनकी डेट ऑफ बर्थ फिल कर देनी है जिस मेंबर को आप ऐड कर रहे हैं। उसके बाद मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेना है इस कॉलम में से। और यहाँ पर दोस्तों जो है एक photo, passport size photo upload कर देनी है उस मेंबर की जिस मेंबर को आप यहाँ पर ऐड कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप और भी मेंबर जोड़ना चाहते हैं तो आप ऐड रो पे क्लिक करके और भी मेंबर्स को जोड़ सकते हैं इस तरीके से।
और दोस्तों अगर किसी पर्सन कोई भी फैमिली मेंबर नहीं है, वो इंडिविजुअल है यानी कि सिंगल है, तो हम एक भी फैमिली मेंबर को नहीं जोड़ेंगे। यह स्टेप हम स्किप कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो दोस्तों फैमिली मेंबर जोड़ लिया हमने। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है नॉमिनी बनाने का। तो दोस्तों यहाँ पर जो है जिस भी पर्सन को आप नॉमिनी बनाना चाहते हैं, यानी कि अगर जिनके नाम से Labour Card बना हुआ है उनके उनके नाम से जो भी होगा Labour Card से जितनी भी सुविधाएं मिली होंगी और उसका फ़ायदा जो है उसका बेनिफिट उसके नॉमिनी को मिलता है अगर उनको कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो। तो दोस्तों यहाँ पर आप नॉमिनेशन में दो लोगों को भी ऐड कर सकते हैं या एक लोगों को भी ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं आपको ऐड करके दिखाता हूँ।
उसके बाद दोस्तों हमें अगले बॉक्स के अंदर आ जाना है। ये है नॉमिनेशन के लिए। नॉमिनेशन का बॉक्स है, आपने जिस भी मेंबर को जोड़ा होगा तो उनमें से किसको आप नॉमिनी बनाना चाहते हैं जिनके नाम से Labour Card बन रहा है उनका, तो आप यहाँ पर जो है उनका आधार कार्ड फिल कर देंगे, आधार नंबर फिल कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपली आपको आधार नंबर फिल कर देना है। जैसे ही आप आधार नंबर फिल कर देंगे, नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद सिर्फ आपको यहाँ पर जो है एड्रेस फिल करने का ऑप्शन रहेगा, तो आप यहाँ पर नॉमिनी का एड्रेस भी फिल कर देंगे। और रिलेशन विद मेंबर वाले बॉक्स में आपको रिलेशन सेलेक्ट कर लेना है कि ये क्या लगते हैं उनके, जिनका Labour Card बन रहा है उनके ये क्या लगते हैं। और डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आ जाता है एड्रेस फिल करके। यहाँ पर आपको परसेंटेज डालना है। अगर आपको एक आदमी को जोड़ना है तो हंड्रेड परसेंट डाल देंगे, दो लोगों को जोड़ना है तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करके जोड़ सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों हमें अगले बॉक्स के अंदर आ जाना है।
तो दोस्तों देखा आपने, यहाँ पर मैंने एक फैमिली मेंबर ऐड किया है, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट उसका जो है शेयर कर दिया। आप दो लोगों को भी कर सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करके। उसके बाद दोस्तों अगले स्टेप है स्कूल की डिटेल ऐड करना। आपने फैमिली मेंबर में जिस भी चाइल्ड को ऐड किया है, अगर वो स्कूल में पढ़ते हैं तो आप इसमें स्कूल की डिटेल ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इस कॉलम को ब्लैंक छोड़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आगे का प्रोसेस कंप्लीट करते हैं।
उसके बाद दोस्तों ये है स्कूल की डिटेल फिल करने के लिए। तो यहाँ पर आप जिस भी मेंबर को जोड़ रहे हैं, अगर बच्चों को जोड़ा है और वो अगर स्कूल में पढ़ते हैं तो आप यहाँ पर स्कूल की डिटेल भी दे सकते हैं। स्कूल डिटेल भरने के लिए उस बच्चे का आधार नंबर सबसे पहले वाले बॉक्स में फिल कर देना है। जैसे ही आधार नंबर फिल करेंगे, नाम, डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद आपको स्कूल की डिटेल फिल करनी होगी। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। इस वाले बॉक्स में उस बच्चे का आधार नंबर डाल देना है, जिस भी बच्चे को आपने ऊपर मेंबर में जोड़ा हुआ होना जरूरी है। अगर आपने मेंबर में नहीं जोड़ा होगा और अलग से यहाँ पर फिल करेंगे तो यहाँ डिटेल नहीं आएगी। तो यहाँ पर जैसे ही आधार नंबर डालेंगे तो जो है डेट ऑफ बर्थ वगैरह और नाम जो है ऑटोमेटिक आ जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, क्लास सेलेक्ट कर लेना है। जो भी क्लास, जिस भी क्लास में पढ़ते होंगे ट्वेल्थ तक में, वो सेलेक्ट कर लेना है। स्कूल कोड, स्कूल कोड दोस्तों यहाँ पर स्कूल कोड फिल कर देना है। फिर नेम ऑफ स्कूल, स्कूल का नाम, जो भी स्कूल का नाम होगा वो यहाँ पर बॉक्स में फिल करके एड्रेस फिल कर देना है। तो दोस्तों ये जो हो गया पूरा फॉर्म कंप्लीट हो गया है। उसके बाद नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर जो है दोस्तों टर्म्स एंड कंडीशन है, इसे एक्सेप्ट कर लेना है। इसे एक्सेप्ट करके दोस्तों कंटिन्यू टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों कंटिन्यू टू नेक्स्ट करने के बाद हमारा जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। उस
तो दोस्तों हमने पूरा फॉर्म कंप्लीट कर लिया है, अब हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को जैसे लाइक एंड शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों आगे का प्रोसेस कंप्लीट करते हैं।
बाद हमें कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। प्रूफ ऑफ प्रेजेंट एड्रेस, इसमें पांच डॉक्यूमेंट्स हमें अपलोड करने होते हैं। यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आ जाता है। Date of birth, bank account, self declaration या फिर, अ, ठेकेदार का लेटर, या फिर और उसके बाद जो है सब पांचवा जो है डॉक्यूमेंट है वो self attested copy of Aadhaar. तो आप अपना एड्रेस प्रूफ और डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में भी आधार कार्ड यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपने आधार कार्ड की फ्रंट बैक की फोटो कॉपी करके उस पर साइन कर लें, ताकि तीनों डॉक्यूमेंट में वही अपलोड कर सकें। तो सबसे पहले हमें आधार कार्ड अपलोड करेंगे। प्रूफ ऑफ प्रेजेंट एड्रेस में अपलोड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरीके का पेज खुलेगा। यहाँ पर जो है टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट में प्रूफ ऑफ प्रेजेंट एड्रेस लिखा हुआ है। उसके बाद सेलेक्ट डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने वाले ऑप्शन में आपको सेलेक्ट कर लेना है आपका डॉक्यूमेंट। सबसे पहले यहाँ पर हमने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट डिपार्टमेंट में यूआईडी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर, डॉक्यूमेंट नंबर में आपको यहाँ पर आधार नंबर फिल कर देना है। दोस्तों यहाँ पर हम आधार नंबर फिल कर देंगे तो यहाँ पर ग्रीन टिक आ जाता है, क्योंकि आधार नंबर ऑलरेडी ऑनलाइन वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद चूज फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपने जहाँ भी आधार कार्ड को स्कैन करके रखा होगा वहाँ पर जो है दोस्तों आपको वहाँ से सेलेक्ट कर लेना है वो फाइल, और जो फाइल आपको अपलोड करनी है वो 100 के बी या उससे कम की होनी चाहिए और J P E G, J P G या फिर पीडीएफ किसी भी फॉर्मेट में आप अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके सबमिट कर देना है। तो document has been uploaded successfully इस तरीके का शो हो जाएगा आपको। उसके बाद नेक्स्ट डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे हम। दोस्तों नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है हमारा proof of date of birth. इसमें भी हम आधार कार्ड अपलोड कर देंगे। Proof of date of birth में हम अपलोड पे क्लिक करेंगे और अपलोड पे क्लिक करने का दोस्तों कुछ इस तरीके का पेज खुलेगा। सेलेक्ट डॉक्यूमेंट के अंदर आपको जो है यहाँ पर टाइप कर सेलेक्ट कर लेना Aadhaar card verified date of birth. उसके बाद सेलेक्ट डिपार्टमेंट में यूआईडी, फिर डॉक्यूमेंट नंबर में आपको आपका आधार नंबर फिल कर देना है। आधार नंबर फिल करने का दोस्तों यहाँ पर जो है आपको ग्रीन टिक शो हो जाएगा। फिर चूज फाइल पे क्लिक करके आपने जहाँ भी स्कैन करके रखा होगा आधार कार्ड वहाँ से आपको आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। आधार कार्ड सेलेक्ट करने का दोस्तों टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें थर्ड डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, बैंक अकाउंट प्रूफ। अपलोड पे क्लिक करेंगे हम। अपलोड पे क्लिक करने का दोस्तों नीचे की तरफ आ जाना है। टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट में bank account proof, select document में आपको बैंक की पासबुक या फिर आप चेकबुक अपलोड कर सकते हैं। हम बैंक की पासबुक अपलोड कर रहे हैं। डॉक्यूमेंट डिटेल के अंदर यहाँ पर आपको जो है अकाउंट नंबर फिल कर देना है। डिपार्टमेंट के अंदर आपको अदर पे क्लिक कर देना है और अदर डिपार्टमेंट नेम में आपको बैंक का नाम फिल कर देना है। उसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर में फिर से जो है अकाउंट नंबर फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों चूज फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से हमने जहाँ भी स्कैन करके रखा होगा हंड्रेड के बी या उससे कम की फाइल जे पी ई जी या पी डी एफ में उसको सेलेक्ट करके टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके सबमिट कर देना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ये ग्रीन नहीं हुआ तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बैंक की पासबुक जो है ऑनलाइन वेरीफाई नहीं होती। आधार कार्ड ग्रीन इसलिए हो जाता है क्योंकि ऑनलाइन वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। यहाँ पर हमारे पास चार ऑप्शन रहते हैं। सबसे नीचे जो है सबसे आसान जो है सेल्फ डिक्लेरेशन होता है। उसके ऊपर आप कॉन्ट्रैक्टर का लेटर मिला है तो आप कॉन्ट्रैक्टर के लेटर से कर सकते हैं, या फिर लेबर कमीशन से आपको लेटर मिला हुआ तो वो भी अपलोड कर सकते हैं। अगर कुछ नहीं मिला तो सेल्फ डिक्लेरेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद डिपार्टमेंट में अदर और अदर डॉक्यूमेंट नेम के अंदर आप यहाँ पर लिखेंगे सेल्फ। सेल्फ लिखने का दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंट नंबर के अंदर एक से लेके छः नंबर तक डाल देंगे और चूज फाइल पे क्लिक करके जहाँ भी आपने स्कैन करके रखा होगा सेल्फ डिक्लेरेशन वो यहाँ से ओपन कर लेना है। सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए दोस्तों मैंने अलग से एक वीडियो बना दी है, ये वाली आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये फॉर्मेट जो है यहाँ से आपको सेल्फ डिक्लेरेशन का मिल जाता है, इसे डाउनलोड करके आप प्रिंट। तो दोस्तों वो वीडियो देख के आप वहाँ से सेल्फ डिक्लेरेशन का लेटर भी डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे भरना है वो भी समझ सकते हैं। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है ये भी। उसके बाद दोस्तों हमें लास्ट डॉक्यूमेंट अपलोड करना है self attested copy of Aadhaar. तो हमने पहले भी आधार कार्ड अपलोड कर रखा है तो अपलोड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम आधार कार्ड जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट शो करेगा। तो एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन में आपको सेलेक्ट कर लेना है। नंबर ऑटोमेटिक आ गया है जो हमने ऊपर आधार नंबर फिल किया था। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर पूछा है do you wish to upload a new document. अगर आप न्यू डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हो तो येस करेंगे, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं, हम तो आधार कार्ड ही हमने ऊपर अपलोड किया है। तो no continue with existing document वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू टू नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर सारे के सारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं और हमें सिर्फ फ़ोटो अपलोड करनी है, तो अपलोड पे क्लिक करेंगे। अपलोड पे क्लिक करने का दोस्तों यहाँ पर चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी हमने फ़ोटो स्कैन करके रखी होगी, फ़ोटो का जो साइज़ है वो पचास के बी उससे कम का होना चाहिए। ओपन करेंगे और अपलोड पे क्लिक कर देंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद photo has been uploaded successfully, इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद हमें करना क्या है, कंटिन्यू टू फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू टू फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने का दोस्तों यहाँ पर जो है आपकी सारी की सारी डिटेल्स शो हो जाएगी। अब फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने का दोस्तों यहाँ पर जो है पेमेंट का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की ऑनलाइन पेमेंट करनी होती है। तो ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए आपको सिंपली करना क्या है, इसे स्कैन कर लेना है बारकोड, और स्कैन करके आपकी यूपीआई फ़ोन पे वगैरह से जो है पेमेंट कर देनी है। तो दोस्तों आपको ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद यहाँ पर जो है उसका रेफरेंस नंबर डाल देना है, स्क्रीनशॉट भी ले लेना है आपको, और बीच वाले ऑप्शन में अमाउंट डालना है और यहाँ पर चूज़ फाइल पे करके अपलोड कर देना है उस स्क्रीनशॉट को। उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे जो ओटीपी है रजिस्टर नंबर पर सेंड हो जाएगा। अब ये जो है फाइनल सबमिट होने जा रहा है फॉर्म, तो ओटीपी को आपको रजिस्टर नंबर से देख लेना है और ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ पर जो है नाम वगैरह जो शो हो जाएगा, मोबाइल नंबर और कौन सा फॉर्म फिल कर रहे हैं वो शो हो जाएगा। उसके बाद ओटीपी यहाँ पर सबमिट कर देना है। सबमिट करने का दोस्तों आपको यहाँ पर इस का प्रिंट आउट ले लेना है, ये रिसिप्ट होती है। और यहाँ पर जो है दोस्तों यहाँ पर आपकी सारी डिटेल आ जाएगी, एप्लीकेशन नंबर वगैरह आ जाएगा, फ़ोटो आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे की तरफ देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर प्रिंट आउट ले लेना है हमें। और यहाँ पर दोस्तों आप नीचे की तरफ आकर देख सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन होता है कि आप जो है ऑफिस जाकर भी फ़ोटो खिंचवा सकते हैं या फिर ऑनलाइन खुद से ही Live Photo खींच सकते हैं। तो Live Photo जो है थर्टी डेज़ के अंदर हमें खींचना होता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, लाइव ये वाली वीडियो देखनी है, इसका स्क्रीनशॉट मैंने दे दिया है और एंड तक आप पहुँचेंगे तो वहाँ पर उस वीडियो पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा। तो दो तीन दिन बाद आप चेक कर लेंगे और Live Photo अपलोड कर देंगे।
दोस्तों अब ये हमारा form full and final submit हो चुका है, रिसिप्ट निकल चुकी है। इसके बाद दोस्तों हमें तीसरा स्टेप कंप्लीट करना होता है Live Photo कैप्चर करने का। तो दोस्तों Live Photo किस तरीके से कैप्चर करनी है उस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी ये वाली वीडियो बना दी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ साथ वीडियो के एंड में भी एंड वीडियो के आई बटन के अंदर भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों कैसी लगी इन्फॉर्मेशन, I hope की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जैसे लाइक एंड शेयर कर दे, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे। एंड अगर कोई कंफ्यूजन आपको इस वीडियो से रिलेटेड या मेरे चैनल पर किसी भी वीडियो से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।
साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।